हुए हैं? स्ट्रेंजर आए हुए हैं, चलें इनसे भी बातें करते हैं। जी स्ट्रेंजर बताएँ क्या कहना चाहते हैं?
हेलो हेलो सर।
हाँ, हेलो।
हेलो सर नमस्ते।
हुँ, हुँ, नमस्ते।
हाँ सर मेरे तीन चार छोटे छोटे क्वेश्चन थे लेकिन इससे पहले मैं एक चीज़ बता दूँ बहुत लोग को ये नहीं पता है कि यूट्यूब पे बहुत लोग खोल के देखते रहते हैं लेकिन उनको मैं ये बता दूँ क्रोम पे जाके डेस्कटॉप पर क्लिक कर देंगे तो ये एम पी थ्री में भी आपका सुन सकते हैं स्ट्रीम और ये सब।
अच्छा।
एम पी थ्री करके।
ओके।
हाँ तो सर मेरा ये क्वेश्चन था कि बहुत लोग टुन्नी बोलते हैं कि अ, डिग्री लेना अ, में एक साल सालों लग जाते हैं तो बाबा साहब की जो बत्तीस डिग्री है वो बत्तीस डिग्री नहीं एक्चुअली में चार डिग्री है। इसके और वो ये भी बोलते हैं कि अगर अ, सूत्रों को पढ़ने नहीं दिया जाता था तो बाबा साहब के जो फादर थे वो इतने अच्छे खासे पोस्ट पे कैसे पहुँच गए अगर वो अनपढ़ थे। तो इसका थोड़ा मुझे आंसर दीजिए पहले क्वेश्चन का।
जी, देखिए बाबा साहब के पिताजी पोस्ट पे चले गए। किस पोस्ट पे चले गए हैं, राजा कौन था, किस राजवंश के लिए काम कर रहे थे, ये भी तो बताना पड़ेगा ना उनको। भई उनके जो पिताजी थे, उनको कौन से हिंद हिंद के ब्राह्मण अ, शासनकाल ने अपने यहाँ अपने यहाँ पोस्ट दी थी, ये बताएँ ना क्यों? अगर अ, छत्रपति शिवाजी जो हैं वो तथाकथित हिंदू थे, तथाकथित ब्राह्मणवादी थे, तो उनके पिता भी हिंदू या ब्राह्मण रहे होंगे। तो अगर उनको हक दिया होगा तो ब्राह्मणों ने दिया होगा, तो ब्राह्मणों ने दिया था तो जॉब भी अपने यहाँ देते ना वो। कौन से हिंदू राजा ने उनको जॉब दी थी, किसके यहाँ वो काम करते थे उनके पिताजी? ये थोड़ा सवाल खड़ा करें ना उनसे, फिर हमको पता चलेगा।
ब्रिटिशर्स का काम करते थे और वो बोलते हैं कि ब्रिटिशर्स फिर जातिवादी हुए क्योंकि वो सिर्फ ब्राह्मण को लेते थे टीचर। क्या सिर्फ ब्राह्मण ही टीचर लेते थे ब्रिटिशर्स, ऐसा वो बोलते हैं क्योंकि वो कॉन्वेंट स्कूल में पढ़ते थे ना बाबा साहब।
नहीं, ये तो बिल्कुल गलत है। नहीं, बाबा साहब की बात नहीं हो रही है अभी। बाबा साहब कॉन्वेंट स्कूल वो अभी अलग नहीं बात रही है, अभी उनके पिता की बात चल रही है, कि अगर उनके पिता उस पोस्ट पर पहुँचे तो उनका राजा कौन था?
हाँ हाँ उस- उनके फादर की बात करिए हाँ हाँ उनके हाँ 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 सर हाँ।
ये बताएँ ना, उनको हक किसने दिया? उनके पिताजी को जॉब करने का हक किसने दिया? बताएँ ये लोग ज़रा। किसने उनकी रोज़ी-रोटी चलाई थी उनके घर की? ये बताएँ ज़रा ये लोग। कौन-सा हिंदू राजा था जिसने उनको जॉब दी थी या ब्राह्मण राजा था जिसने उनको जॉब दी थी उनके पिताजी को?
साहू
स्ट्रेंजर आपको तनिक भी आइडिया है कि उनके पिताजी जो थे, वो किसके यहाँ अ, वो थे मंत्री-संतरी या कुछ भी थे?
साहू महाराज। सर वो सोल्जर थे शायद, सोल्जर ब्रिटिश आर्मी।
हाँ, कि किस राजा के यहाँ बताएँ तो सही?
ये मुझे नहीं पता सर।
नहीं, हाँ, बस यही चीज़ है एक्चुअली में। यही चीज़ सामने खड़ा कीजिए सवाल। जब कोई कहे ना कि उनके पिताजी उस पोस्ट पर पहुँच गए, तो उनसे पूछिए कि भई उनके पिताजी उस पोस्ट पे पहुँचे तो किसने वो पोस्ट दी? कौन था वो राजा?
किसके यहाँ वो जब लेकर गए थे तो उसने सर झुकाने से शिवाजी ने मना कर दिया था? ये पूछिए उनसे, वो कौन-सा राजा था जिसके में गए उनके पिताजी तो सर झुकाए, लेकिन उनको जो है ये हम लोग को बचपन में पढ़ाया गया था। लेकिन शिवाजी जो हैं वो सर नहीं झुकाए, क्योंकि उनके माताजी ने सिखाया था कि सर मत झुकाना।
हाँ,
तो कौन-सा राजा था बताइए ना, किसने उनके घर की रोज़ी-रोटी चलाई थी? ये लोग हक दिए थे। अरे बाहर से ये जितने भी जितने भी मुस्लिम शासक आए हैं, मुगल शासक आए हैं, इन लोगों ने दिया है, रोज़गार दिया है।
आदिल शाह। हाँ हाँ।
इन लोगों ने अपने अ, थोड़ी-सी मान-सम्मान दिया था या घर चलवाए थे।
हाँ सर, ये तुमने ना, ये जो ब्राह्मण्स होते हैं ये यही चीज बोल के थोड़ा बोलते हैं कि अगर हमने अत्याचार किया है तो कै- कैसे इनके पेरेंट्स इतने अच्छे पोस्ट पे चले गए।
हुँ। हुँ, हुँ।
और ये भी चीज बोलते हैं कि एक, एक बात बताओ, शीशा कैसे पिघला सकते हैं उस टाइम पे?
हाँ, हाँ। हुँ।
पानी जब गर्म करने तक कठिन होता है, कोई शीशा पिघलाने की भट्टी दिखा दो, कान में कैसे शीशा पिघला देते थे।
हुँ। हुँ, हुँ। हुँ।
और सर बाबा साहब की वो जो चार degree thi कि बत्तीस, जरा इसका भी थोड़ा बता दीजिए।
हुँ, हुँ। प- एक-एक करके हम लेके चलते हैं ना, एक-एक सवाल करके ले चलते हैं ना, आपने तो सीधे 8-10 सवाल दाग दिए हैं यहाँ पे।
<laughs> सर वो छोटे छोटे ही है।
तो ये अ, हाँ, तो पहले ये चीज़ क्लियर हुआ ना कि उनको हक किसने दिया, उनके पिताजी को?
तो ये किसने दिया होगा सर? ब्रिटिशर्स ने?
हाँ, तो पूछ रहा हूँ आप सर्च कीजिए ना, सर्च कीजिए कि उनके पिताजी किन कौन से राजा के यहाँ काम करते थे। अ, यही तो चक्कर है ना कि आप सवाल पूछने आए हैं, अगर थोड़ा-सा सर्च किए होते तो आप खुद से ही ये उनके मुँह पर मार सकते थे।
जब सर आप इतने इंटेलिजेंट हो इसलिए आप ही से पूछ लेता हूँ मैं।
नहीं, नहीं, मैं नहीं, ये काम मत कीजिए। यही यही तो चक्कर है आप लोग पूरे तरह से जो डिपेंडेंट आप लोग हो जाते हो ना, ये चक्कर है। आप सर्च कीजिए, मैं सर्च करवाऊँगा ना आपसे। अगली बार आप जो जितने भी आप सवाल पूछे हैं, सबके अ, उत्तर कई-कई बार दिए जा चुके हैं। फिर भी आप लोग आते हैं पूछने के लिए, तो आप लोगों से तो भी तो थोड़ा-सा काम करवाना पड़ेगा ना, ऐसे कैसे चलेगा काम? बताइए तो ज़रा किस कौन-से राजा के हाँ, बताइए कौन से राजा के यहाँ वो नौकरी करते थे उनके पिताजी?
जी सर, करूँगा। मुझे नहीं पता सर।
अरे गूगल पे सर्च कीजिए ना, गूगल ब्रिट- अच्छा शिवाजी के स- शिवाजी की लड़ाई ब्रिटिश ब्रिटिशर्स से चलती थी।
ब्रिटिशर्स क्या थे? ब्रिटिशर्स क्या करते थे? नहीं, बाबा साहब के पेरेंट की बात कर रहा हूँ ना सर, बाबा साहब के फादर की बात कर रहा हूँ।
ब्रिट- आप आप शिवाजी की बात कहे थे ना या बाबा साहब के पिताजी की बात कहे थे?
नहीं, बाबा साहब के पेरेंट की बात, फादर की बात किया था। वो बोलते हैं कि अगर बाबा साहब के शूद्रों को पढ़ने नहीं देना तो उनके
अच्छा। अच्छा, मैं शिवाजी की भी पूछ रहा था। मैं स- चलिए 1 मिनट मैं शिवाजी के भी पिताजी की पूछ रहा था मैं। थोड़ा उसका तनी बता दीजिए तो फिर बाबा साहब पे भी लौट आते हैं।
आदिल शाही, आदिल शाही के यहाँ काम करते थे उनके फादर।
करते थे ना? अब बताइए, शिवाजी को हिंदू हृदय सम्राट बना के घुमा रहे हैं लोग और उनके पिताजी को जॉब दिया था, किसने दिया था?
हाँ।
मुस्लिम शासकों हैं?
आदिल शाह, हाँ हाँ।
मुस्लिम शासक जो है उनके उन- उनके दिया था।
लेकिन सर मेरा ये तो मुझे पता है सर, लेकिन मेरा सवाल जो था बाबा साहब का था।
हाँ, तो ये ये हक ये लोग जब दिए थे स- हाँ, तो उस पर भी आते हैं ना, पहले ये भी तो क्लियर कर लीजिए, दोनों चीज़ साथ में क्लियर होगी ना। जब एक जिसको हिंदू हृदय सम्राट बना के घूम रहे हैं, जिसका राज्याभिषेक ये लोग नहीं करते थे, उनके पिताजी को जो है हक दिया किसने?
हम्म।
मुस्लिम शासक ने। अच्छा, अब आते हैं बाबा साहब पे।
पर सर उस टाइम तो पूरे इंडिया में मुस्लिम मुस्लिम का ही शासक था सर उस टाइम तो मैक्सिमम इंडिया पे वो बोल देंगे।
हुँ। नहीं तो उनके बोलने से आपको क्या करना है?
आपको बोलना है कि उनकी ही बोली सुनना है, ये बताइए पहले?
नहीं वो सर बचाव के लिए वो यही बोलेंगे कि पूरे टाइम जब मुस्लिम ही थे तो मुस्लिम ही जॉब देंगे।
उनके नहीं, उनके बचाव से आपको क्या करना है? आप ये बताइए उनके बचाव से आपको क्या करना है? आपको अपना प- पॉइंट स्ट्रांग रखना है या कोई दूसरा बोल देगा वो सुन के आपको रुक जाना है?
सर वो तभी तो मुँह तोड़ जवाब देता हूँ सर।
नहीं, मुँह तोड़ जवाब देने के लिए आपको अपना पॉइंट स्ट्रांगली रखना होता है। अपना जो जेन्युइन पॉइंट होता है वो स्ट्रांग रखना होता है कि भई तुम्हारा कौन-सा ऐसा चाणक्य नीति था कि तुम लेके बैठे थे और भारत में मुस्लिम का शासन बन गया। तुम्हारे कौन से ऐसे देवी-देवता थे जो आज तुम राम मंदिर बनवा रहे हो, इतने देवी-देवता लेके तुम बैठे हुए थे, शास्त्र पुराण लेके बैठे हुए थे, चाणक्य की नीति लेके बैठे हुए थे, आप पूरे देश में मुस्लिम का शासन था।
सर अ, वो बोलते हैं कि अशोक ने जो बुद्धिज्म अपना लिया था तो एक लोग
ये सवाल कौन उठाएगा? नहीं, ये बताइए हमें स्ट्रेंजर ये सब सवाल कौन उठाएगा? ये सब सवाल कौन उठाएगा?
सर अब हम ही लोग को उठाना पड़ेगा।
तो उठाना पड़ेगा ना, आप यही तो बोल रहा हूँ कि पहले स्ट्रांगली सवाल उठाना सीखिए।
सर
कौन क्या दे देगा वो मायने नहीं रखता है। आप अपना सवाल क्यों नहीं उठाते हैं ये मायने रखता है। बाबा साहब बाबा साहब कहाँ नौकरी करते थे? बाबा साहब के पिताजी कितने क्लास तक पढ़े थे बताइए मुझे?
नहीं नहीं सर उनके फादर कैसे चले गए अगर पढ़ने फादर अलाउड नहीं इतने अच्छे पोस्ट।
बाबा अ, हाँ, तो बाबा साहब जब पढ़ बाबा अच्छा बाबा साहब की जीवनी आपने पढ़ी है? बाबा साहब की जीवनी पढ़ी है आपने?
हाँ सर कुछ कुछ पढ़ा है, पूरी तरीके से तो नहीं बोलूँगा।
क्या पढ़ा है? बताइए तो क्या पढ़ा है आपने?
सर उनके कुछ बुक्स पढ़ा है, स्टोरी पढ़ा है।
थोड़ा स्कूल का एक्सपीरियंस बताइए तो ज़रा उनका, उनका एक स्कूल का एक्स- एक्सपीरियंस बताइए।
हाँ वो उनको बाहर रखा जाता था, पानी नहीं पीने दिया जाता था, तो कुछ दिन पानी पिए बिना भी रहते थे कई दिनों तक।
हुँ।
उन, लेकिन वो बहुत है ना कि उनके फादर अगर कैसे पहुँच गए इतनी अच्छी पोस्ट पे अगर वो पढ़ पढ़े।
हुँ। फिर आप वहीं पे पहुँच गए, मैं जो पूछ रहा हूँ उसका आप क्यों नहीं जवाब दे रहे हैं? मैं पूछ रहा हूँ कि पहले जो है बाबा साहब का बाबा साहब का जो आपने जीवनी पढ़ा है, उन्होंने कहीं लिखा है कि उनके पिताजी कितनी क्लास तक पढ़े थे? ये कहीं लिखा है उन्होंने?
ये तो मुझे नहीं पता सर, लेकिन अ,
आप कब पता कीजिएगा, आप जो सवाल खड़ा कर रहे हैं, मैं यहाँ पे उन लोगों से आप कई बार आते हैं सवाल खड़े करते हैं, लेकिन मेरा ऐम जो होता है मुझे तैयार करना होता है। अगर आप वास्तव में किसी से डिबेट करना चाहते हैं तो आप खुद तैयार होइए ना, 2 सवाल मुझसे पूछेंगे चले जाएँगे। अरे भैया आप 2 की जगह 50 सवाल के लिए तैयार होइए ना। आप पहले ये देखिए कि बाबा साहब के बाबा साहब के पिताजी को जब किसी ने पूछ दिया आपसे कि उसके पिताजी कैसे ऊँचे पोस्ट पे, तो आपने कभी चेक किया कि उनके पिताजी कौन-सी क्लास तक पढ़े थे?
हाँ सर आपके वीडियोस देखा हूँ। हाँ हाँ लेकिन अब
बताइए। बताइए ना मुझे कितने क्लास तक पढ़े थे?
अब मुझे नहीं पता सर, जब उनको अलाउड नहीं था तो फिर वो लोग बोलते हैं तो कैसे पहुँच गए अगर ब्राह्मणों ने अलाउ नहीं किया तो कैसे?
तो यही पूछ रहा हूँ ना कि आपने जो है आपने इ- कब चेक करोगे आप कि बाबा साहब जो हैं उनके पिताजी किस क्लास तक पढ़े थे?
तो सर ये मिल जाएगा क्या इसके डिटेल नेट पर?
क्या किससे मिल जाएगा?
इंटरनेट में मिल जाएगा क्या सर इसका डिटेल?
बिल्कुल मिलेगा, काहे नहीं मिलेगा? क्या चीज़ नहीं मिलता है इंटरनेट पे? आप क्या चीज़ खोलेंगे और क्या चीज़ नहीं मिलेगा, आप बताइए ना हमें।
ठीक है सर मैं देख लूँगा। सर ब- ब- बाबा साहब की बत्तीस degree थी कि चार?
अच्छा, आप कितनी अ, degree क्या होती है ये बताइए पहले मुझे? लिस्ट आपने कभी चेक की है कि बाबा साहब की कितनी डिग्रियाँ थी?
सर ये
इस पर लिस्ट आपने कभी चेक की है?
नहीं नहीं कभी चेक नहीं की लेकिन उनकी पा- लोग बोलती है जो
नहीं की है। तो ये सब क्यों ऐसे ऐसे सवाल आप क्यों पूछते हैं आप आके जो आपको आसानी से गूगल पे थोड़ा-सा उनका एजुकेशन करियर कितनी बाबा साहब ने डिग्री ली थी, ये सारी चीज़ें आप आसानी से खोजेंगे आपको मिल जाएगा।
नहीं सर वो खुजलेश के चैनल पे एक लड़की बोल रही थी
वो चीज़ है आप आके यहाँ पे पूछते हैं, क्या मतलब है इसका बताइए आप मुझे?
ठाकुर लड़की बोल रही थी बोल रही थी कि साइंस जर्नी झूठ बोलता है उसके बाबा साहब जैसे ठाकुर थी वो अ, खुजलेश के चैनल पे बोल रही थी कि वो झूठ बोलता है चार डिग्री थी बाबा साहब के पास।
हाँ। हाँ। हाँ, हाँ। अच्छा। हुँ।
और एक साल लग साल लग जाता है साल लग जाता है डिग्री लेने
अच्छा, बाबा साहब की 4 डिग्री थी। आपने अ, आपको क्या ल- अच्छा आप आप आपको क्या लगता है कि कितनी डिग्री थी?
नहीं सर मेरे को तो पक्का यकीन है बत्तीस डिग्री होगी।
नहीं, आपको यकीन है आपने सर्च किया होगा ना कि आपको कितनी लगती है?
हाँ बत्तीस दिखाता है सर।
32 दिखाता है ना? तो फिर आप मुझसे क्यों पूछ रहे हैं यहाँ पे ये बताइए मुझे?
हाँ। सर जब वो बोल रही है कि एक साल लगता है मतलब इसमें क्या मस्ती है?
नहीं, 1 साल लगता है तो आप ये मुझसे क्यों पूछ रहे हैं? जब आपको पता है कि उनके पास 32 डिग्री थी कि 8 डिग्री थी हाँ, हाँ, बोलिए क्या बोला था?
नहीं सर आपने लास्ट टाइम बोला था ना विकिपीडिया पे सर्च करो जैसे अभी सर्च करोगे आप मोस्ट पीसफुल रिलीजन तो बुद्धिज्म हिंदुज्म जैनिज्म कभी इस्लाम दिखा देगा कभी रिफ्रेश होता रहता है।
हुँ। हुँ।
अभी एक जैसे अभी एक तो आया है एक तो पेज आया है जिसमें वर्ल्ड के ग्रेटेस्ट राजाओं की जो रैंकिंग है उसमें अशोक सम्राट का नंबर एक रैंकिंग चल रहा है अभी भी नंबर एक रैंकिंग है वो वर्ल्ड के।
हुँ। हुँ।
तो ऐसे मतलब विकिपीडिया की बात नहीं कर रहा हूँ ये पेज की बात कर रहा हूँ लेकिन विकिपीडिया पे चीजें रिफ्रेश होती रहती हैं कभी आपका ये दिखाएगा कभी वो दिखाएगा मतलब चेंजेस होती रहती कभी संस्कृत दिखाएगा ओल्डेस्ट लैंग्वेज कभी तेलुगु दिखाएगा तमिल दिखाएगा।
हुँ।
तो इसलिए मैं बोल रहा था सर इसलिए कंफर्म करने के लिए आपसे पूछा कि सच में क्या बत्तीस डिग्री?
आप काहे विकिपीडिया से क्यों पढ़ते हैं? आप विकिपीडिया से क्यों पढ़ते हैं? आप सही बताइएगा आप कौन-सी कैटेगरी से आते हैं? ओबीसी से आते हैं, एससी-एसटी से आते हैं या जनरल से आते हैं?
हाँ ओबीसी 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 हाँ हाँ।
ओबीसी से आते हैं। अच्छा, अच्छा। बाबा साहब को कितना पढ़े हैं, ये बताइए?
सर बाबा साहब की वो बुक्स पढ़ा हूँ caste annihilation who were the Shudras पूरी तरीके से नहीं पढ़ा हूँ थोड़ा थोड़ा पढ़ा हूँ और उनकी थोड़ी जीवन की
हुँ। हुँ। थोड़ा-थोड़ा पढ़े, इसीलिए तो आप कन्फ्यूज़ हैं ना, इसीलिए कन्फ्यूज़ हैं। बाबा साहब का जो सिपाही होता है ना, वो आके ये सवाल दूसरे से नहीं पूछता है कि बाबा साहब की कितनी डिग्री आती है। वो जो स- सवाल खड़ा करेगा ना उसको वहीं पे फाड़ देगा वो, वहीं पे। आपको अगर बाबा साहब का सिपाही बनना है ना, तो सुनिए मेरी बात को।
सर मेरे थोड़ी जानकारी कम है ना।
आपको खुद से ये सारी चीज़ें सर्च करनी चाहिए और ये सारी चीज़ें जो है ना जवाब देना सीखना चाहिए। हाँ, अगर आप यहाँ पे इस बात के लिए आ रहे हैं टाइम पास करने के लिए कि मैं आपको बता दूँ, किसी ने कह दिया, अब वो ये जवाब दे देगा तो मैं इसका जवाब दे दूँ, तो भैया उसी को लेके आओ ना यहाँ पे, आपको मैं क्यों जवाब दूँ?
सर वो लोग बोलते हैं आप निकाल देते हो ब्लॉक कर देते हो नहीं लेते हो।
आप बीच में एक भी क्यों निकाल देते हो? आपको निकाल दिया क्या मैंने? आपको यहाँ पे उस समय से झेल रहा हूँ, आपको निकाल दिया मैंने?
नहीं बोलते हैं नहीं सर वो बोलते हैं नाम पढ़ के निकाल देता है।
आप मुझे बताइए आपको मैंने निकाला क्या यहाँ पे? आप मुझे बताइए आपने आपको उस समय से यहाँ पे हैं, आपको क्या मैंने निकाल दिया मैंने?
हाँ, नहीं नहीं सर।
नहीं निकाला ना? तो फिर आप जो है उनकी ही दलील आकर यहाँ पर क्यों दे रहे हैं?
नहीं।
आप जो है मैं देख रहा हूँ कि मुझे तो लग रहा है कि आप ही वही हैं।
सर वो बोलते हैं स्क्रीन शॉट है मेरे पास।
मुझे तो लग रहा है कि आप खुद ही जो वही हैं और यहाँ पे आकर सिर्फ़ टाइम काट रहे हैं।
नहीं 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 सर बिल्कुल
वो सवाल रुके थोड़ा-सा, मैं सवाल से ही मुझे पता चल जाता है।
नहीं वो वीडियो।
सवाल से ही पता चल जाता है कि कौन बंदा आके यहाँ पे टाइम काट रहा है, वो चीज़ें पता चल जाती है। चलें अब मैं इससे ज़्यादा समय नहीं दे पाऊँगा मैं।
जी भी आए हैं। अच्छा, मनीष प्रधान थोड़ा पहले आए हैं, चलिए इनसे थोड़ी-सी बातें ले लेते हैं, फिर बात करते हैं। हाँ जी, मनीष जी बताएँ।
साईं जनी साहब आपको जय भीम नमो बुद्धाय।
हाँ, जय भीम। जी, नमो बुद्धाय।
सर आपका टॉपिक तो अशोका पे था एंड उन उनके जैसा चलो शासक होना तो बहुत ही मुश्किल है। लेकिन सर मेरा एक और सवाल था अगर आप इजाज़त दें क्योंकि आपने ऑलमोस्ट सवालों के जवाब जवाब दे दिए हैं।
हुँ, हुँ। हाँ, हाँ, ज़रूर, ज़रूर।
हाँ जी। तो सर मैं <clears throat> मैं ना कृष्ण की बात करना चाहूँगा जिसको ये भगवान कृष्ण कहते हैं। उसके उसके हिसाब से मेरा एक सवाल है कि जब द्रौपदी का चीरहरण हो रहा था तो कृष्ण सिर्फ़ और सिर्फ़ जब द्रौपदी का चीरहरण हो रहा था तभी आया है।
हुँ, हुँ।
उसके पहले वो नहीं आया है। तो इसका क्या मतलब है कि कृष्ण सपोर्ट करता था दासी प्रथा को?
हुँ, हुँ।
क्योंकि दासी तो वो बना ली थी उसने, ठीक है सर?
हुँ, हुँ।
वो सपोर्ट करता था, इसका मतलब है कि वो अपनी बीवी को आप जुए में हार सकते हैं, ठीक है सर? वो सपोर्ट करता था कि एक औरत की इतनी महफिल में इतनी बेइज्जती की जाए।
हुँ।
तो क्योंकि सर अगर वो ये सपोर्ट नहीं करता था, क्योंकि वो आ तो सकता ही था, क्योंकि वो जब उसको उसको उसके वस्त्र उतारने लगे तो वो आ गया ना, तो उसके पहले वो नहीं आया, ठीक है ना?
हुँ। हुँ, हुँ।
तो उसकी कैपेसिटी तो कभी भी आने की थी। तो इसका मतलब है कि वो जो चीजें उससे पहले हुई है वो सपोर्ट करता था। तो what kind of god he was.
हुँ। सही सवाल खड़ा किया आपने।
ठीक है सर। अब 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 एक और बात है सर, जिसको ये भीष्म भीष्म पितामह बोलते रहते हैं, है ना?
हुँ।
वो जब भीष्म पितामह के पास जाती है द्रौपदी, वो कहती है कि आपके सामने देखिए मेरे साथ ये क्या कर रहा है, तो वो कहता है कि आप दासी हो,
हुँ, हुँ, हुँ। <laughs> हुँ।
है ना? आपके साथ जो हो रहा है वो धर्म के हिसाब से हो रहा है,
हुँ।
ठीक है सर। तो अब मुझे एक बात बताइए सर, जिसको ये अपने आइडल्स बोलते हैं, है ना, उनकी तो ये हरकतें हैं, बताइए सर, ये कोई हरकतें हैं सर इंसानों वाली, है?
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। <laughs> बिल्कुल भी नहीं।
ठीक है सर, बिल्कुल नहीं।
हुँ।
और एक सर और बात मुझे कहनी है, जो लोग सर मुझसे पूछते हैं ना कि बाबा साहब की कितनी डिग्री है ना, तो मैं उनसे सर जो सरकास्टिकली पूछते हैं मैं उनको ऐसे जवाब देता हूँ, मैं कहता हूँ कि मुझे नहीं पता मेरे बाबा साहब के पास कितनी, मेरे मेरा मेरे बाबा साहब तो मेरे बाप हैं, मुझे नहीं पता मेरे बाप के पास कितनी डिग्रियाँ थी, लेकिन मुझे ये पता है कि मेरे बाप के पास चाहे एक डिग्री थी चाहे बत्तीस डिग्रियाँ थी, लेकिन मेरे बाप ने जो वो डिग्रियों से लिखा ना, उस पढ़ के, उस डिग्रियों से जो पढ़ के वो लिख दिया ना, वो तुम्हारी सारी डिग्रियाँ, वेद उपनिषद पुराण फलाना ढिमकाना ये वो सब कुछ गटर में फेंक दिया।
हुँ। हुँ। हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
ये है मेरे बाबा साहब, ये है मेरे बाप की ताकत।
हुँ, हुँ।
जी, बिल्कुल, बिल्कुल सही कहा। मैं बिल्कुल सहमत हूँ मसी अ अ, मनीष जी और बिल्कुल सही कहा आपने, सही उत्तर दिया है। मेरे ख़्याल से ज- अ, जिन लोगों को डाउट हो आप लोग उत्तर देना सीखिए।
हाँ।
अब ना ये डिफेंस का समय नहीं रह गया है कि कोई सामने वाला कुछ कह दे और हम उसका जवाब दें, जवाब नहीं देना है अब। अब मुँह तोड़ देना है।
सर मेरे सॉरी मेरे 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 फादर से इस, ए, ऐसी एक बार किसी ने बात पूछी थी, हमारे घर में बैठे हुए थे कि आप बाबा साहब बाबा साहब, क्योंकि मेरे फादर, मैं मैं सर अब थोड़ी सी एक और बात बताता हूँ, तो सॉरी मैं थोड़ा सा ज़्यादा टाइम ले रहा हूँ।
<chuckles> जी। हुँ, हुँ।
मेरे नाना ना वो वो मेरे वो बाबा साहब से मिले हुए थे।
हुँ, हुँ।
तो हाँ वो जो जो स्टूडेंट्स को मिलते थे ना, तो माय नाना वाज वन ऑफ देम कि उनकी उनसे बात हुई थी, बात नहीं हुई थी मतलब बच्चों को वो इंटरेक्शन कर रहे थे, तो उन ग्रुप में से एक बंदे ने किसी ने पूछा था बाबा साहब से कि आप बताइए अभी हमें क्या करना चाहिए, तो बाबा साहब ने कहा था कि कुछ ज्यादा नहीं करना है, सिर्फ दस बच्चे पढ़ाने हैं आपने, सिर्फ दस बच्चे,
ओके। हुँ।
ठीक है। और वो सर हमारी पीढ़ी में ऐसे ही चलता आ रहा है ऑलमोस्ट।
हुँ, हुँ।
जिसके पास भी क्षमता है ना सर, वो बच्चे जरूर पढ़ाता है, अपने तो पढ़ाता है पढ़ाता है, दस एक्स्ट्रा जरूर पढ़ाता है।
हाँ।
ये है मेरे बाबा साहब, ठीक है। मेरे बाबा साहब ने अपने लिए कभी कुछ नहीं मांगा, मेरे बाबा साहब ने अपने समाज के लिए मांगा, ठीक है। मेरे बाबा साहब की डिग्री मत देखो, मेरे बाबा साहब का बलिदान देखो,
हुँ, हुँ।
ठीक है। मेरे बाबा साहब ने मेरी जिंदगी सर, आज मैं जो भी हूं, मैं इज्जत से जी रहा हूं सर, बाहर की कंट्री में रहता हूं, ठीक है।
हुँ, हुँ।
ये अगर मेरे बाबा साहब ना होते सर, है ना, तो मेरा मेरा क्या होता सर बताइए।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
कितने सर इनके भगवान आ गए, इतने ऋषि मुनि फलाना ढिमका ये वो, पता नहीं कौन कौन आ गया सर।
बिल्कुल।
मेरे को अधिकार किसने दिया?
हुँ।
मेरे बाप ने दिया, मेरे बाबा साहब ने दिया।
जी।
दैट्स इट. इसलिए एक और सर छोटी सी बात सर, मैं थोड़ा सा और समय लूंगा, थोड़ी सी छोटी सी।
जी।
मेरे एक कजन ने सर मुझे मैसेज किया है ना, ए, राम का मर्यादा पुरुषोत्तम राम की जय, है ना, ऐसे मुझे लिख दिया स्टिकर उसके ना रामनवमी पे, है ना।
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ। हुँ।
उसको पता है कि मैं बाबा साहब का बच्चा हूं, है ना, जानबूझ के लिखे ना। पहले मैं पहले मैं उसे मैसेज में ही समझाता था, फिर मैंने कहा नहीं, आज इसकी मैंने ठुकाई करनी है।
हुँ।
मैंने उसको फोन ही लगा दिया, है ना।
<chuckles>
मैं क्या किस मर्यादा पुरुषोत्तम की जिसने हमारा शंभुक ऋषि मार दिया,
हुँ।
उसकी जिसने वो कहते हैं कि भीलनी के बेर खाए, उसने बेर को पैसे दिए उसको, हैं? उसने पूछा भी तू ते, तेरे को और कोई जिंदगी में पढ़ाई करनी है कि नहीं करनी है?
हुँ।
उस महार की जिसने वो नदी पार लगा दी, क्या उसके बाद उसके बच्चे पढ़ाई पढ़ाई की इसने? वो भी सिर्फ लेके ही गया, वो दे के कुछ नहीं गया।
हुँ।
हमें देने वाला हमारा बाप है, हमारा बाबा साहब है। That's it.
हुँ। जी, बिल्कुल, बिल्कुल, शुक्रिया।
चलें सर, मैं थोड़ा इमोशनल ज्यादा हो जाता हूँ, चले
हाँ, नहीं, नहीं, बहुत बहुत शुक्रिया आपका मनीष जी, आपने बिल्कुल स- अ, सटीक उत्तर दिया है और मेरे ख़्याल से यहाँ जो दर्शक होंगे, उनको कुछ अ, जवाब देने की ताकत भी मिली होगी। उन्हें समझ में आया होगा कि अब हमें जवाब देने की ज़रूरत है। चलें शुक्रिया, शुक्रिया।
ठीक है sir, thank you sir, thank you sir, thank you.
हुँ, ओके।